रखती है अपनी कोख में, न जाने कितने दर्द सहती है माँ, फिर भी किसी से कुछ भी ना कहती है माँ। जिसने दिया दर्द उसे कसकर सीने से लगाती है माँ। सौ बार पुचकारती है माँ, कभी दुलारती है माँ, कभी निहारती है माँ। नींद न आए तो लोरी सुनाती है माँ। ममता से भरे दूध की धारा अपने बच्चे पर लुटाती है माँ। न जाने अपने लाल को कितने नाम से पुकारती है माँ। खेल खेल में बच्चे को बोलना सिखाती है माँ, उंगली पकड़कर चलना सिखाती है माँ। हर खुशी अपनी अपने बच्चे पर लुटाती है माँ। घर को ही विद्या का मंदिर बनाती है माँ। स्कूल जाने से पहले ही बच्चे को पढ़ना सिखाती है माँ। काट कर अपनी खुशी बच्चे की फीस जोड़ती है माँ। है नहीं रिक्शे के पैसे, इसलिए लेकर गोदी में स्कूल छोड़ती है माँ। देखकर दोस्तों के व्यंजन बच्चे का दिल ललचाता है, देखकर दोस्तों के व्यंजन बच्चे का दिल ललचाता है। माँ तू नहीं देती मुझे कुछ भी ऐसा, माँ तू नहीं देती मुझे कुछ भी ऐसा। यह कहकर बच्चा माँ पर गुस्साता है, यह कहकर बच्चा माँ पर गुस्साता है। सिसक सिसक कर रोती है माँ, पर अपने आंसू न बच्चे को दिखाती है माँ। पेट चीर कर अपना बच्चे को नए नए व्यंजन खिलाती है माँ, बच्चे को नए नए व्यंजन खिलाती है माँ। अब ख्वाहिशों का सिलसिला कुछ इस कदर आगे बढ़ जाता है, अब ख्वाहिशों का सिलसिला कुछ इस कदर आगे बढ़ जाता है। कभी कपड़े, कभी खिलौने और कभी पैसे को लेकर बच्चा अपनी माँ पर चिल्लाता है, बच्चा अपनी माँ पर चिल्लाता है। फिर अचानक से माँ का हाथ एक दिन बच्चे पर उठ जाता है, फिर अचानक से माँ का हाथ एक दिन बच्चे पर उठ जाता है। बस यहीं से बच्चे का व्यवहार माँ के लिए और निष्ठुर हो जाता है, और निष्ठुर हो जाता है। पर अकेले में खुद को नोचती है माँ, क्यों मारा मैंने अपने लाल को, यह कहकर खुद को कोसती है माँ, यह कहकर खुद को कोसती है माँ। बच्चे के व्यवहार में दिन प्रतिदिन माँ के प्रति परिवर्तन होता ही जाता है। देखते ही देखते अब वह बच्चा भी बड़ा हो जाता है, अब वह बच्चा भी बड़ा हो जाता है। अब तो हर बात पर वह माँ पर चिल्लाता है, कभी ऐसी तो कभी वैसी कहकर अपनी माँ को नीचा दिखाता है, अपनी माँ को नीचा दिखाता है। हर छोटी छोटी बात पर घर छोड़ने की धमकी वो माँ को दे जाता है। बच्चे से दूरी की बात को सुनकर माँ की रूह कपकपा जाती है और कलेजा थमसा जाता है। इसलिए अपने बच्चे की हर बात को हंसकर सहती है माँ, पर कभी उससे कुछ ना कहती है माँ, पर कभी उससे कुछ ना कहती है माँ। एक दिन वह भी आता है जब बच्चा प्रेम जाल में पड़ जाता है। माँ के अरमानों को लात मारकर बिन पूछे ही अपनी प्रेमिका को ब्याह ले आता है, अपनी प्रेमिका को ब्याह ले आता है।
चोट पहुंचती है माँ को, फिर भी बहू को पुचकारती है माँ। जो कुछ भी था उसके पास वो सब अपनी बहू पर वारती है माँ, वो सब अपनी बहू पर वारती है माँ। फिर भी बेटा माँ को धिक्कारता है, अपनी पत्नी के सामने ही अपनी माँ को बेहा और बदचलन कहकर पुकारता है, अपनी माँ को बेहा और बदचलन कहकर पुकारता है। इस बात को सुनकर उसकी पत्नी के पैरों तले जमीन खिसक जाती है। वह हो नहीं सकता किसी औरत का जिसको अपने माँ के दूध की लाज भी रखनी नहीं आती है, जिसको अपने माँ के दूध की लाज भी रखनी नहीं आती है। इस बात को कहकर वह अपने पति को छोड़कर पिता के घर चली जाती है, पिता के घर चली जाती है। इस बात का कसूर भी बेटा अपनी माँ पर डालता है और अपनी हर बात का इल्ज़ाम अपनी माँ पर लगाता है। और एक दिन आवेश में आकर वो अपनी माँ को वृद्ध आश्रम छोड़ आता है, वो अपनी माँ को वृद्ध आश्रम छोड़ आता है। अब बंद घर की दीवारें उसे नोचने को आती हैं, अब बंद घर की दीवारें उसे नोचने को आती हैं। सूने घर का एक एक कोना उसे अपने बचपन की याद दिलाता है। कैसे पाला था माँ ने उसको, यह दृश्य उसे दिखलाता है, यह दृश्य उसे दिखलाता है। तूने अपनी माँ के साथ क्या किया, यह कहकर बेटा माँ माँ कहकर चिल्लाता है, यह कहकर बेटा माँ माँ कहकर चिल्लाता है। बेसुध होकर नंगे पैरों से वो दौड़ दौड़ कर वृद्ध आश्रम पहुंच जाता है, वो दौड़ दौड़ कर वृद्ध आश्रम पहुंच जाता है। कह बेटा, कह बेटा बेटा चल बसी तेरी माँ, कह बेटा बेटा चल बसी तेरी माँ। यह बात उसे वृद्ध आश्रम का संचालक बतलाता है, यह बात उसे वृद्ध आश्रम का संचालक बतलाता है। जीते जी जो हो ना सका माँ का, जीते जी जो हो ना सका माँ का, उसके मरने के बाद वो उसके फोटो पर हार चढ़ाता है, वो उसके फोटो पर हार चढ़ाता है, वो उसके फोटो पर हार चढ़ाता है। धन्यवाद। आपका अपना डॉक्टर सचिन गोस्वामी।